आज मैं आपके साथ जेंट्स स्वेटर का एस साइज़ का मेज़रमेंट शेयर कर रही हूँ। Welcome to my YouTube channel Lipsacorner. इस जेंट्स स्वेटर में मैंने इस तरह का डिज़ाइन डाला हुआ है और इस डिज़ाइन को अगर आप डालना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहां जा कर के इस डिज़ाइन को डाल सकते हैं। ये डिज़ाइन जो है सिर्फ फोर रोज़ का है और जो स्टार्टिंग में जिनको थोड़ी बहुत नीटिंग आती है वो भी आसानी से इसको बना सकते हैं। तो इस स्वेटर को जो है वो मैंने बॉर्डर से स्टार्ट किया है 85 फंदे डाल के, और इसमें जो है ये बहुत ही सिंपल सा बॉर्डर मैंने डाला है और अगर आप कोई और भी बॉर्डर डालना चाहते हैं वो भी डाल सकते हैं, लेकिन जेंट्स स्वेटर में जो है वो सिंपल बॉर्डर ही अच्छा लगता है। तो बॉर्डर में जो 85 फंदे डाल के बॉर्डर बनाने के बाद जो है ऊपर इसके मैंने 15 फंदे बढ़ा लिए हैं, मतलब नीचे जो है 85 फंदे हैं और ऊपर जो है मेरे 100 फंदे हैं। 100 फंदे डालने के बाद जो है मैंने इसमें ये डिज़ाइन डाल दिया है और डिज़ाइन डालने के बाद जो है इसकी जो टोटल लेंथ है मुंडे तक वो मैंने 20 इंच रखी हुई है। 20 इंच लेंथ बनाने के बाद जो है यहाँ इसके मुंडे निकाले हैं और दोनों ही तरफ जो है मुंडों की घटाई हमने 4 3 2 1 करके दे देनी है। और मुंडा घटाने के बाद जो है हमने इसका गला घटाना है, तो इतना इसको बना लेना है। उसके बाद यहाँ गले की घटाई दे देनी है। गले की घटाई जो है हमने एक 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 करके देनी है और एक एक करके घटाई देते हुए इसके ऊपर जो है वो हमने 29 फंदे रखने हैं, मतलब जो लास्ट में हमारे ऊपर बचेंगे। और इसको जो है मैंने ऊपर की तरफ जो है 8 इंच बनाया है, तो टोटल जो स्वेटर है ये मेरी 28 इंच की है। इसके बाद जो है इसकी जो बैक साइड है वो भी मैंने ऐसे ही बनाई है। नीचे जो है इसके 85 फंदे डाले हैं और ऊपर जो है इसमें 100 फंदे कर दिए हैं, मतलब 15 फंदे बढ़ा करके 100 फंदे कर दिए हैं। इसकी बैक साइड में भी मैंने सेम डिज़ाइन डाला है। आप चाहें तो इसको प्लेन भी बना सकते हैं और डिज़ाइन भी डाल सकते हैं। फिर से 20 इंच बनाने के बाद जो है यहाँ मुंडा निकाला है दोनों तरफ 4 3 2 1 करके और फिर ऊपर जो है तो इस तरह से बना दिया है ऊपर तक और ये जो है 8 इंच रखा है। तो इस तरह से हमने इसके बाद जो है इसमें गला बनाना है। गला बनाने के लिए मैंने 60 फंदे इस साइड, 60 फंदे इस साइड और पीछे जो है 40 फंदे रखे हुए हैं और उसके बाद जो है ये गला बना लिया है। अगर आप भी देखना चाहते हैं कि किस तरह से इस गले को बनाया हुआ है तो उसके लिए आप मेरे चैनल पे विज़िट कर सकते हैं, वहाँ मैंने बताया हुआ है कि किस तरह से वी शेप गले को बनाया जाता है।
इसमें जो मुंडे के फंदे हैं वो मैंने उतने ही रखे हैं जितने बॉर्डर में रखे हैं, मतलब टोटल जो है हमने इसमें हंड्रेड फंदे उठा लेने हैं दोनों ही साइड और फिर इसके मुंडे बना लेने हैं। तो इस तरह से हमारी ये जेंट्स स्वेटर बनकर तैयार हो गई है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये स्वेटर का मेज़रमेंट समझ आ गया होगा। फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर insta पे बात कर सकते हैं और insta का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो मेरी इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नोटिफिकेशन बटन पर भी क्लिक कर दीजिए और वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।